ओके, तो अभी है ना, मैंने आपको बुक वैल्यू और मार्केट वैल्यू बताया था, बराबर है? वही अभी हम लोग एक्चुअल कंपनी के इसमें देखेंगे। कैरिसल दिख रहा है सबको? 481 रुपीज मार्केट जो स्टॉक प्राइस है ना वो कुछ भी नहीं बताता है कंपनी के बारे में, ये मुझे बता दो। मतलब 10,000 का भी हो सकता है एक स्टॉक, 50,000 हो सकता है, लाख हो सकता है, 500 हो सकता है, 100 हो सकता है, उससे कुछ भी नहीं समझता है। मार्केट कैप क्या बता रहा है कि मार्केट में नंबर ऑफ शेयर्स कितना है इनटू प्राइस पर शेयर। तो मार्केट कैप कितना है वो कंपनी का, 1290, ठीक है। तो अगर मैं एक एक्सेल चालू करके रखता हूँ, इसके थ्रू मैं बताता हूँ आपको। ओके, तो अभी हम लोग देखेंगे मार्केट कैप कितना है, 1290। अभी हम लोग यहाँ पे आते हैं, नीचे बैलेंस शीट दिख रहा है आपको 2022 सितंबर। ऑब्वियसली ये एकदम अपडेटेड वाला नहीं मिलेगा, एज ऑफ नाउ का बैलेंस शीट नहीं मिलता, बट अभी का बैलेंस शीट में बुक वैल्यू कितना है, book value of equity, share capital दिख रहा है आपको, ये क्रोर्स में, बराबर। तो शेयर कैपिटल प्लस रिजर्व्स, ये दोनों को ऐड करेंगे तो इक्विटी मिलेगा। तो टोटल इक्विटी कितना है अपना, 286 is our book value of equity, बराबर। But market value of equity कितना है, 1290। मतलब मार्केट में ट्रेड कितने का हो रहा है, 1290 करोड़ का, जबकि बैलेंस शीट में वैल्यू कितना है, 286। यानी कि जो अपना मार्केट का जो वैल्यू है वो 4.5 टाइम्स द बुक है। ऐसे समझ में आ रहा है क्यों ऐसे डिफरेंस आता है? क्योंकि मार्केट जो होता है ना वो हमेशा फ्यूचरिस्टिक होता है, और जो बैलेंस शीट जो अपन देखते हैं बुक वैल्यू ऑफ इक्विटी, ये अपना अकाउंट वाला पार्ट होता है, अकाउंट्स कि पास्ट में क्या किया है कंपनी ने, ये अपना फ्यूचर के हिसाब से होता है, इसके लिए दोनों में डिफरेंस आता है। अभी क्या ये 4 टाइम्स बुक वैल्यू पे है, बुक वैल्यू ऑफ इक्विटी का 4 टाइम पे ट्रेड कर रहा है, तो क्या ये ओवर वैल्यूड है या अंडर वैल्यूड है? ऐसा कुछ नहीं है यार, ऐसा कोई कुछ भी नहीं बोल सकता। अगर एक ऐसा देखो, अभी फॉर एग्जाम्पल मैं एक कंपनी देता हूँ आपको, टाटा एलेक्सी, जरा टाटा एलेक्सी सर्च करो, या तो एक काम करो मेरे इधर ही मैं दिखा देता हूँ डायरेक्ट। टाटा एलेक्सी है, कितना है उसका मार्केट कैप, 41,667, बराबर 41,667 करोड़। उसका इक्विटी देखो कितना है बैलेंस शीट में, 62 प्लस 1630, 62 प्लस 1630 कितना है, 1692 उसके बुक्स पे करोड़। बट ट्रेड कितने पे कर रहा है, 41,000 करोड़। यानी कि लिटरली 24 टाइम्स ट्रेड कर रहा है वो, तो बोल सकते हैं क्या ओवर वैल्यूड है? नहीं। क्यों पता है क्या, अपना जो बुक वैल्यू ऑफ इक्विटी है, देखो टाटा एलेक्सी एक सॉफ्ट क्या है अपना, एक टेक्नोलॉजी कंपनी है, तो उनके इसमें ह्यूमन रिसोर्स और टेक्नोलॉजी सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो, लेकिन क्वांटिफाई कर सकते हैं क्या बैलेंस शीट में? नहीं। तो बैलेंस शीट में ये जो दिख रहा है 1692 में रिफ्लेक्ट ही नहीं होता, लेकिन भाई मार्केट को तो दिमाग है ना, तो मार्केट वो रिफ्लेक्ट कराता है, इसके लिए इतना ज्यादा डिफरेंस दिख रहा है। बट यही अगर आप कैरिसिल देखोगे तो 4.51 आएगा। कोई कमोडिटी बिजनेस लोगे तो ऑलमोस्ट वन टाइम बुक रहेगा, समझा, जितना इक्विटी उतना ही ट्रेड भी रहेगा लगभग, डिपेंड करता है ऑब्वियसली उसमें भी। ये समझ में आया क्या आपको? तो ये होता है बुक वैल्यू और मार्केट वैल्यू का डिफरेंस। अभी हम लोग है ना कैरिसिल का एनुअल रिपोर्ट खोला है मैंने, ठीक है। कंसोलिडेटेड होता है, स्टैंड अलोन होता है, दोनों भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। स्टैंड अलोन मतलब उसका खुद का मेन बिजनेस क्या कर रहा है, कंसोलिडेटेड में सब्सिडरी, एसोसिएट सब कुछ आ जाता है। मैंने बोला ना 20 टू 50% एसोसिएट, 50 से ज्यादा मतलब क्या एक सब्सिडरी कंपनी, तो सब कुछ अगर मिला दे तो कंसोलिडेटेड होता है। अब ये कैरिसिल क्या एक्सपोर्ट बिजनेस है और इंडिया में भी चला रहा है, अभी स्टार्ट हुआ है काफी अच्छे से। तो बेसिकली जो भी उसका यूके बेस्ड बिजनेस है जिसको उसने खरीदा है वो सब, तो वो उसके कंसोलिडेटेड में रिफ्लेक्ट होगा। तो कंसोलिडेटेड क्लिक करता हूँ अभी, ठीक है। सबसे पहले बैलेंस शीट आता है, अभी वो हम लोग नेक्स्ट इसमें जब बैलेंस शीट करेंगे तब मैं बताऊंगा। अभी मैं आपको बताता हूँ income statement, consolidated statement of profit and loss, बराबर। अभी मैंने कैसे सिखाया था कैसे होना चाहिए, सेल्स होना चाहिए, कॉग्स होना चाहिए, ग्रॉस प्रॉफिट होना चाहिए, बराबर ना, ग्रॉस प्रॉफिट। फिर क्या होना चाहिए मेरा ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस सब कुछ, फिर डेप्रीसिएशन अमोर्टाइजेशन आना चाहिए, फिर अपना ईबीआईटी आएगा, फिर इंटरेस्ट हटाएंगे, फिर ईबीटी आएगा, फिर टैक्स होगा, फिर नेट इनकम आएगा, बराबर। अभी लेकिन इतना क्लीन है क्या, देखो यहाँ पे जरा, नहीं ना, रेवेन्यू है फिर सारे एक्सपेंस एक साथ है, तो ये अभी अपना काम हो जाता है उसको सेग्रीगेट करना, कैसे वे में, ऐसे वे में, ताकि हम बाकी कंपनीज के साथ उसको कंपेयर करें। तो कैसे करने का, ये जो रेवेन्यू दिख रहा है ना वो हो गया अपना सेल्स वाला पार्ट। अभी मैं एक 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 लाइन आइटम नहीं डालूंगा, ये अगर आपको देखने का है तो आ, मैंने यूट्यूब पे डाला हुआ है रिलैक्सो का, ये मेरा Financial Modeling का डेमो लेक्चर है, तो उसमें मैंने एक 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 करके बताया। यहाँ पे मैं एक बार सिर्फ ऊपर ऊपर से आपको बताऊंगा, ठीक है। Revenue from operations net, net दिया है, देखो नेट क्या था कि जो भी रिटर्न्स आता है दिया है ना नेट 48,390। उसके बाद सेकंड क्या है, अदर इनकम। अदर इनकम के अंदर क्या क्या चीज है अपने को क्या पता, तो वो कहां पे समझते हैं, यहाँ पे देखो नोट नंबर 22। तो आपको क्या करना पड़ेगा, ये सर्च करना पड़ेगा।
नोट नंबर 22 आ गया। नोट नंबर 22 में अदर इनकम के अंदर क्या है, इंटरेस्ट इनकम, किधर किधर से, बैंक्स, अदर्स, ये सब। क्या ये मेरा मेन बिजनेस है? नहीं ना। इंटरेस्ट इनकम कहां पे आना चाहिए? इंटरेस्ट एक्सपेंस के साथ, तो वहां पे जोड़ो। Gain on foreign currency fluctuation, ये हो सकता है कोर, ये डिपेंड करता है। अभी है ना फॉरेन करेंसी फ्लक्चुएशन, अभी सपोज करते हैं मेरा है ना 90% बिजनेस डोमेस्टिक है और 10% एक्सपोर्ट है, तो वो जो फॉरेन करेंसी आएगा वो बहुत छोटा अमाउंट रहेगा और वो मेरा कोर बिजनेस का पार्ट नहीं है। बट कैरिसिल 80% एक्सपोर्ट करता है, तो भाई फॉरेन करेंसी फ्लक्चुएशन तो उसका मेन बिजनेस का ही पार्ट हो जाता है, है कि नहीं? तो वो हम लोग सेल्स मतलब वो कोर पार्ट में ले सकते, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। बट ऐसे करके देखना है, profit on sale of PP and ये अपना अगेन नॉन कोर पार्ट है ना, हमेशा पीपीएनडी बेचते रहता है क्या? नहीं, जैसा कैलकुलेटर में समझा है ना कि मैंने 10 मशीन था एक बेचा, वो उसका कोर बिजनेस नहीं है। तो देखो ये सब भी आता है, तो ये सब अपने को एडजस्ट करना पड़ेगा नॉन कोर में। बस अभी बता रहा हूँ कि एडजस्टमेंट्स करना है, कैसे करना है, क्या करना है, वो सब अपन बहुत आगे देखेंगे, मतलब सीएफए में नहीं है आपको। बट ये समझा क्या, मेन उसका सेल्स किधर आएगा, ये वाला अदर इनकम के अंदर तुम लोगों का इंटरेस्ट इनकम, फिर gain from sale of PP and ये सब है, तो वो यहाँ पे नहीं आएगा, वो अलग सा अपने को नीचे लेके जाना पड़ेगा। यहाँ पे देखो जैसा इंटरेस्ट वाला पार्ट है ना, यहाँ पे अपने को इंटरेस्ट इनकम डालना पड़ेगा, फिर गेन फ्रॉम सेल कहाँ डालना पड़ेगा, ईबीटी के नीचे या तो ईबीआईटी के नीचे, यहाँ पे ये जो इंटरेस्ट है उसके नीचे डालना पड़ेगा अपने को कि income from non core business activities, वैसे करके। फिर क्या आता है एक्सपेंसेस में, देखो ये दिख रहे हो, cost of material consumed, purchases of stock in trade and changes in inventory, ये तीनों को साथ में क्लब करना पड़ता है और वो आएगा अपना कॉग्स। ये तीनों को जब मैं साथ में करूंगा तो आएगा मेरा COGS, C O G S. Again it is not necessary, हो सकता है अदर एक्सपेंस के अंदर भी वो लोग डाल देंगे कॉग्स के लाइन आइटम, जैसे भी होता है, देखेंगे अभी चेक करेंगे। तो ये तीन मिला के कॉग्स हो जाता है। एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस क्या है, अपना जो सैलरीज वाला पार्ट था ना, वही है यहाँ पे एम्प्लॉय बेनिफिट। देखो सैलरीज में सिर्फ सैलरी आता है, एम्प्लॉय बेनिफिट में सारे चीजें आ जाते हैं, ईसॉप्स, एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शंस, थोड़ा ब्रॉडर टर्म है एम्प्लॉय बेनिफिट्स। सैलरीज मतलब क्या, सिर्फ पगार। एम्प्लॉय बेनिफिट में जो शेयर्स देते हैं कंपनी, जैसे अमेजॉन अपने एम्प्लॉयज को शेयर्स देता है, ईसॉप्स देता है, तो वो कंपनी के लिए तो खर्चा है ना, है कि नहीं, तो उसको हम लोग बोलते हैं एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस। फिर फाइनेंस कॉस्ट क्या है अपना, इंटरेस्ट एक्सपेंस, समझा। डेप्रीसिएशन अमोर्टाइजेशन भी आ गया। अभी आता है अदर एक्सपेंस। अभी ये है ना, इसके अंदर ना बहुत सारे लाइन आइटम छुपे हुए रहते हैं, तो अपने को सर्च करना पड़ेगा। तो मैं ये सर्च करता हूँ, नोट नंबर 28, आ गए नोट नंबर 28 पे, यहाँ पे अदर एक्सपेंस। देखो अभी तुम लोग फर्स्ट टाइम करोगे तो इतना फास्ट शायद नहीं होएगा, मैं एक तो स्लो ही कर रहा हूँ, बट तुम लोग फर्स्ट टाइम करोगे तो थोड़ा अटकोगे, इट इज वेरी नॉर्मल। हाँ, नोट नंबर 28 अदर एक्सपेंसेस में पहला लाइन आइटम्स क्या है? मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंसेस दिख रहा है। मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस मतलब कहां पे आना चाहिए था? कॉग्स में आना चाहिए था, फैक्ट्री लेवल खर्चा है ना, बट इन लोग ने कहां पे लिया है? अदर एक्सपेंस। तो अपना काम क्या है, इसको उठा के कॉग्स में डालना। अभी ऐसे समझ में आ रहा है क्या? ऐसा रीशफलिंग करना पड़ता है। देखो ना उसके अंदर के line items, power and fuel, machinery repair, stores and spare, other expense, और ये सब अदर एक्सपेंस में बाकी देखो सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन वो ठीक है, वो अपना नॉर्मल ओपेक्स है, एडमिन एंड अदर एक्सपेंस ये भी अपना ओपेक्स है। ये सब करने के बाद आता है अपना प्रॉफिट बिफोर एक्सेप्शनल आइटम्स। अभी एक्सेप्शनल आइटम्स ना इसके बाद में सिखाने वाला हूँ आपको। अभी एक्सेप्शनल आइटम्स में ना कैसे आता है पता है, अर्थक्वेक आ गया और उसके वजह से कुछ लॉस हो गया, या थेफ्ट हो गया उसके वजह से कुछ लॉस होता है, वो सब अपना एक्सेप्शनल आइटम्स है। अभी अपने इसमें एक्सेप्शनल आइटम्स है नहीं कुछ, और भी लाइन आइटम्स आते हैं एक्सेप्शनल में, बट मैं वो आगे सिखाऊंगा। पहले क्या होता है तुम लोग को बेसिक कंसेप्ट भी आना चाहिए, उसके बाद ही उसके रिलेटेड लाइन आइटम्स बता पाऊंगा। Will give me profit before tax, this is EBT, right. और ईबीटी के बाद अपना टैक्स एक्सपेंस आएगा, फिर अपना आ जाएगा प्रॉफिट फॉर द ईयर। ये सबसे इंपॉर्टेंट है अपने लिए, प्रॉफिट फॉर द ईयर। ओसीआई क्या होता है ना, ये वो चैप्टर के एंड में सिखाऊंगा। अदर कॉम्प्रिहेंसिव इनकम क्या होता है, there are 4 line items जो केटर करता है ओसीआई को, तो वो क्या है कैसा है वो मैं बताऊंगा आगे। क्लियर है? उसके बाद ये चैप्टर के एंड में हम लोग ये भी देखने वाले हैं, ये देख रहे हो आप, basic earnings per share and diluted earnings per share, basic EPS and diluted EPS, ये मैं सिखाऊंगा, उसके बाद वापस ये करेंगे हम लोग, ठीक है।